अरे ठंडे ठंडे पानी से नहाना चाहिए अरे क्या फ्रेंक्लिन भीया कब का नहार रही हो अभी तो बाहर आ जाओ अब यार शेंशान मुझे मज़ा आ रहा है रहने देना अरे छोड़ो ये नहीं निकलने वाले अरे रुको चॉप मेरे पास एक आइडिया है उससे ये बड़ी आसानी से निकल जाएंगे और वो क्या है तुम बस तैयार हो जाओ अरे गरम गरम पानी को निकालना चाहिए अब यार तुम दोनों का दिमाग खराब है क्या बस मुझे पूल से निकालने के लिए पूरा पूल गंदा कर दिया थोड़ी भी अकल है या नहीं है अब इसको साफ कौन करेगा बताओ मुझे क्योंके मैं तो करने वाला नहीं हूँ अरे तो और कौन करेगा ये तो आपको ही करना पड़ेगा एक मिनिट गाइस ये क्या सुनाई दिया रेडियो पर ये कब फैला और सब अपने घरों के अंदर ही रहिए क्योंके बाहर निकलना खतरनाक हो सकता है शिंशान तुने सुना ये तो बहुत बड़ी गडबड हो गई यार अरे अभी हम लोग क्या करेंगी और मैं सूसू पोटी कहा करने जाऊंगा चौ प्यार तू तो रहनी दे तू वह इसे भी कौन सा बाहर करता था करता तो घर के अंदर ही था ना एक मिनिटा मुझे किसी का कॉल आ रहा है जनरल हेलो फ्रेंकलिन मेरी बात सुनो तुमें तो पता ही होगा के लोसेंटोस में क्या चल रहा है हमारे लिए बहुत ही मुश्किलो भरे हालात है तुमें हमारी मदद करनी होगी क्योंके हालात काबू से निकलते ही जा रहे है आरे पर मैं कैसे मदद करूंगा यार तुमारे पास मिलिटरी का युनिफॉर्म है वो मैंने तुमें ऐसे ही नहीं दिया था उसे लो और जाके उन लोगों को बचाओ जो अभी तक इस वाइरस का शिकार नहीं बने है अच्छा ठीक है शींचैन यार मुझे जाना पड़ेगा तुम दोनों घर के अंदर ही रुकना प्लीज कही बाहर मत निकलना वरना और बड़ी मुसिबत हो जाएगी अर्या पागल हो क्या हमें अपनी जिन्दगी प्यारी है हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगी हाँ बिंदा जाओ और लोगों की मदद करो पता नहीं कितने लोग फसे हुए होंगे ये वाइरस तो पुरे शहर को ले लेगा अपने लपेटे में अच्छा ठीक है रुको मैं जा रहा हूँ गाईज आ जल्दी से जाके वो युनिफॉर्म पहन लेते हैं यही कही रखीती मैंने है चलो इसे तो मैंने पहन लिया है लग रहा हो ना एकदम नेवी वाला ये युनिफॉर्म ऐसे ही पहनने नहीं मिल जाती इसे पहनने के बाद बहुत सारे काम करने पड़ते है देश के सेवा करनी पड़ती है शिंशान चॉप मेरी बात सुनो तुम दोनों को जो बोला या देना कही घर से बाहर जाना नहीं किसी को घर अंदर आने देना नहीं और कुछ भी गड़बढ हो मुझे तुरंत कॉल करना मैं सीधा आ जाओंगा अच्छा ठीक है अब चिंता मत करो तो गाईज यार जल्दी से यहाँ से निकल थे क्यूंके मुझे तो बहुत जादा टेंशन हो रही है पता नहीं शहर की हालत क्या होगी जल्दी से बाई को चालू करता हूँ सबसे पहले तो मुझे उनको ढूनना होगा जो अभी तक ठीक है इससे पहले कि वो भी इस वाईरस का शिकार बने उन्हें उट जगह से निकालना होगा एक मिनिट यार किसका कॉल आ रहा है जनरल फ्रेंकलीन मेरी बात सुनो तुमें बहुत समल कर काम लेना होगा और अगर ज़रूरत पड़े तो हमने तुमारे ले एक मिलिटरी वहिकल तयार रखा है तुम उसका इस्तमाल कर सकते हो फिलाल उसे रिपैरिंग के लिए दिया है मैं तुमें लोकेशन भेज रहा हूँ तुम वहाँ पर पहुचके उसे ले सकते हो अच्छा ठीक है आप जैसा कहे मुझे लगता तो है गाइस के जुरुत पड़ेगी आप लोगों ने बीच में देखा होगा कितने सारे जॉम्बी गुमरे शेहर में चलो जनरल ने जो लोकेशन दी थी ना वो तो यही की है मुझे लगता कि यही वो वहिकल है चलो लगतो काफी धासू और मजबूत रहा है वैसे बें मिलिटरी के वहिकल कमाली होते है काम करता हूँ उनसे जाके बात करता हूँ वरना पता चला किसी और का वहिकल लेकर लेकर चला गया मैं अबे यार यहाँ पर तो जॉंबी आ रहे है इन सब को मारना पड़ेगा इनकी तो मैं पास नहीं आना पास नहीं आना यार हमें काट लिया तो लोचा हो जाएगा हम किसी को कैसे बचाएंगे फिर तुमारी तो मैं मुझसे दूर अटो अबे नई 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 पास आ रहा है शीट यार गलती से हमारे एक सोलजर को गोली लग गई मुझे माफ कर देना मैंने गलती से किया उसे होस्पिटल पहुचाना पड़ेगा सबसे पहले यार ये लोग तो पास आते जा रहे मरने का नाम नहीं ले रहे गोली लग जा गोली लग जा आफिसर मुझे माफ कर देना इनको कोई होस्पिटल पहुचा देना प्लीस इनकी सासे चल रही है चलो यार गाईज अब टाइम में यहाँ हैं से निकलने का और लोगों को बचाने का हमें वो जगर ढुनने होगी जहां पर वो लोग फसे हुए है, सबसे पहले तो शहर में जाता हूँ, mostly लोग वही पर होते है चलो एक बात अच्छी है कि ये गाड़ी है अपने पास इसके वज़े से मैं safe महसूस कर रहा हूँ Guys, यार हम लोग शहर के अंदर तो पहुच गए पर आप लोग यहाँ पर zombies देख रहे हो इतने सारे लोग zombie बन गए हम एकदम आराम आराम से चलना पड़ेगा क्योंके अगर जादा आवाज आई तो इनको पता चल जाएगा वो देको वहाँ पर एक lady है बिचारी रो रही है, हमें उसे कैसे भी करके बचाना होगा guys कोई बचालो please रुख जाओ मैं आ रहा हूँ बस आवाज मत करना जादा guys यार यहाँ पर उतर जाते क्योंके जादा दुर चलेंगे गाड़ी की आवाज आ गई तो इन लोगों को भनक हो जाएगी अभी तक इन लोगों ने सुना नहीं के हम लोग यहाँ पर आ गए यह लोग ठीक से देख नहीं सकते, जहाँ तक मुझे लग रहा है वरना अभी तक तो हमारे पीछे पड़ी जाते चलो guys यहाँ पर कोई नहीं जल्दी से लेड़ी के पास जाते है फटा फट बैट अरे यह लो मैं बैट गई, मैं तो डरी गई थी तुमारा बहुत बहुत शुक्रिया जो तुम मुझे बचाने आए अरे यार यह तो मेरा काम है अब यहाँ से वापस निकलना पड़ेगा एकदम आराम आराम से दीरे दीरे करके यहाँ से निकलना है क्योंके हमें और भी लोगों को बचाना है बहुत सारे लोग है जो अभी भी फसे हुए आप लोग लोग लोज सेंट पस की हलत देख रहे हो लगी नहीं राके यह वो शहर है जिसे मैं जानता था पूरी तरीके से बरबाद हो गया है एक मिनिट गाइस इस बस के अंदर भी कोई है चलो आसपास कोई जॉंबी नहीं है फिलाल मतलब है पर थोड़े दूर है इन्हें पता नहीं चलेगा आराम आराम से जाते हैं और उसको जाके बचाते हैं अरे सुनो ना अब तु मूट सकते हो मैं तुम्हें बचाने आया हू चिंता मत करो मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगा तुम्हें उसने काटा तो नहीं है ना अरे नहीं उसने मुझे नहीं काटा है मुझे कुछ भी नहीं हुआ मेरा भरुसा करो अच्छा अच्छा ठीक है चिंता मत करो जैसा मैं बोलता हूँ वैसा ही करना एकदम आराम आराम से मेरे पीछा आना बस उन्हें आवाज नहीं आनी चीए अब यह अंधा टकरा रहा है इतना भी क्या डरा हुआ है रास्ता दिखाई नहीं दे रहा उसको गाइस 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 हमें भी नहीं चिला ना मैं भी बूल जाता हूँ चलो जल्दी से बैठते आजाओ भाई अरे येलो आ गया अरे अंदर तो और भी लोग है कैसी हो दीदी अरे मैं ठीक हूँ तुम भी यहाँ पर फसे हुए थे क्या आरे हां मैं भी फसा हुआ था पर इन भीया का बहुत बहुत शुक्रिया जिनों ने मुझे बचाया प्रेलों कोई बात नहीं अभी आराम से बैटना है कही पर भी गोली पर यह दीरे दीरे चलना पड़ रहा है आप लोग देख रहे हो गाईस जगा जगा पर जॉंबी है ऐसा लग रहा है कि यह सारे कि सारे सोर है बस एक आवाज करने की दे रही है फिर तो हम लोग खतम इतनी आराम से गाड़ी चलानी पड़ रही है ओहा पर तो बलास्ट की चारना है यहाँ बाहर तो कोई जॉंबी दिखाई नहीं दे रहा ऐसा तो नहीं कि सारे जॉंबी अंदर ही चले गए अब तो वो अंदर जाकर ही पता चलेगा फटा फट चलते हैं चलो गाइस हम लोग आतो गए अंदर ओहो जन्रल ने तो एकदब सही कहा था यहाँ पर तो क्योंकि नीचे तो कही पर भी दिखाई नहीं दे रहे थे बस यहाँ पर कोई जॉंबी नहीं हो छुपके देखता हूँ गाइस शरill ही आमने यहाँ नहीं नहीं दिखाई नहीं से मुझे भाव पर कुछ लोग दिखाई दे रहे गाईस बहुत ही सहमे हुए पर टाक से जाके देखते ओ ओ ओ ओ नहीं नहीं यहाँ कोई जॉम्बी नहीं खाली लोगी है चलो यार कम से कम इने ढूम तो लिया आप सब लोग मेरी बात सुनो डरने की कोई बात नहीं है मैं आ बहुत सारे लोग है मैं इन सब को छोटी सी गाड़ी में लेके नहीं जा सकता आप जल्दी से जल्दी उसे म्यूजियम के पास पहुचवा दीजिए अच्छा ठीक है तुम चिंता मत करो तुम बस उन्हें लेके वहाँ से निकलो अच्छा ठीक है आप सब लोग मेरी बात स जाए अरे जहां से चड़ना है चड़ो बस पहुच जाओ गाई चलो यह सब लोग तो बैठ गए अब फटा फट इनको लेकर सेफ जगह पर पहुचते हैं हमें केम्प में पहुचना होगा जहां पर बाकी लोगों को रखा गया है क्योंकि अब तो शेहन में कोई भी जगह सेफ नहीं है मुझे तो शिंचान और चौप के भी चिंता हो रही है पर अगर वहाँ पर कोई खत्रा होता तो वो लोग मुझे कॉल कर देते हैं अब वापस है इस जगह से होकर गुजरना पड़ेगा गाईज ओहो भाई साब इस बार तो पूरी ट्रक है मुझे लगता है क इसे पता चलेगा कि वो पर कौन से बात कर लेता हो आपने जैसा गहा था मैंने कर दिया इन लोगों को मैंने बचा लिया है अगर और कोई काम हो तो मुझे बताईए एक बहुत इंपोर्टन कामबाक की है तुम्हें लैब में जाना होगा वहाँ पर एंटीडोट रखा हु पर मुझे कैसे बता चलेगा कि वो कौन सा है वहाँ पर साइंटिस्ट है जिन्होंने उसे बनाया है वो तुम्हें बता देंगे अचा ठीक है मैं जाता हूँ गाइस या जल्दी जल्दी जाता है यह ट्रकी लेकर चले जाते है क्योंकि अगर बीच में और भी लोग दिखे था अब इसके अंदर जाना है मुझे थोड़ा सा डर है कि इसके अंदर कई जॉंबी ना हो क्योंकि यहां से कोई कॉटेक्ट नहीं हो पा रहा है मना जनरल वो दवा खुदी मंगा लेते ओ भाई साब गाईस यह क्या यहां के तो पेशन्ट भी जॉंबी बन चुके है अब मुझे जाके उसे खुदी डुनना पड़ेगा मुझे तो वो भी नहीं पता कहा पर है उपर से यह जॉंबी सर पर चड़ रहे है यार क्या लोचा है यार यह सब अब यार यह तो मर चुका है और मुझे बिलकुल भी नहीं पता कि जॉंबी को ठीक करने वाली दवा कौन सी अगर मैं यहाँ पर ढून भी लूँ और लेकर भी चला जाओ और बाद में पता चले कि वो दवा तो गलत थी तो फिर क्या होगा पूरी मेहनत पानी में जाएगी और तब तक तो पता नहीं कितने लोग जॉंबी बन चुके होंगे कहा जा सकती है कहा जा सकती है गाईज यार यहाँ पर कुछ तो दिख रहा है मुझे लग रहा है कि इतनी सारी में से कोई ना कोई तो होगी वो दवा एक काम करता हूँ पूरी ट्रेई उठा लेता हूँ जल्दी से लेते है क्योंकि मेरे पास और कोई चारा तो है नहीं चलो गाईज अब इसे लेके जल्दी जल्दी चलते ही आसे निकलते है और जाते जनरल के पास अब वो ही बताएंगे कि मैं सही चीज़ लेके आया हूँ या नहीं पटाक से ट्रक में बैटता हूँ गाईज यार मुझे नहीं पता क्या होने वाला है यह दवा ठीक है भी या नह है भी याहिए जल्दी दिदी पास't चाहँ जल्सएड यापै barrelsहीं और लेक आया मैं जल्सएव अरवाँ लेक कि हर सवई भी च Подबस्की आईश पकाण होँ consciousness a अ झाल झाल झाल